बेटों के इंकाउंटर का डर और उन पर सरकार ने अब रखा है पांच-पांच लाक रुपए का इनाम वहीं फरार पतनी शाइस्ता पर भी है पच्चिस हजार रुपए का इनाम इसके साथ ही सत्यकान के आरुपी शूटर अब्दुलकवी की तस्वीर जारी कर पचास हजार रुपए का इनाम घोशित किया गया है वहीं दूसरे आरुपी शूटर गुड़ो मुस्लिम और असद के नेपाल भागने की आशंका के तहट सीमा पर बसे बहराई समेत कई जुलों में पुलिस, स्टीएफ और खुफिया एजियंसियों ने अपनी सतर्कता बढ़ा दी है और सीमा पर हर गुजरने वाले पर पैनी निगा है इस तरह उमेशपाल हत्यकान के कई फरार शूटर पुलिस की पकल से बाहर हैं जो सरकार के लिए चुनोती है आपको बता दें कि भारत नेपाल की खुली सीमा अपराधियों, माफियाओं और तसकरों के लिए वर्दान साबित हो रही है भलही सीमा पर कई साल पहले स्सबी की तैनाती क्यों न कर दी गई हो इस हत्यकान के बारे में परदेश के कैबिनेट मंतरी अनिल राजभर ने बहराईश में अपने बयान में बड़े विश्वास के साथ कहा है कि आप राधी अगर पाताल में भी रहेंगे तुने खोज निकालेंगे सामन साफ है उसको डरने की क्या आवसर अगर किसी के जीवन पर या किसी भी प्रकार के किसी भी आरोग की हमारी एजनसियां को जाच कर रही है और आप इमानदार हैं तो आपको डरने की क्या आवसर आप एजनसी का सामना करिए आप सही रहेंगे तो दूद का दूद पानी कपानी हो जाएगा यह हमारी जो सरकारी संस्थाएं हैं उन्हें काम करने वाले हमारे जो इमांदार लोग उनके मनोबल को तोड़ने के लिए इस तरह का प्रयास विपक्ष के तरब से हो रहा है और इस तरह की टिपडियां निश्ची तोर पर संस्थाओं को कमजौर करती हैं कहीं ने कहीं उनके मनोबल को प्रभावित करने का काम करते हैं असरा मां गांदी विदेश में जाकर भारत के खिलाब बात करते हैं इस पर क्या कहना है मैं भारत जोडो अभी उन्होंने यात्रा कि अब वो यात्रा का उद्देश और मक्षद क्या है इससे हम लोगों को समझना चाहें जब इन लोगों ने भारत जोड़ो यात्रा प्रारंध किया तभी हम लोगों ने कहा कि सर्धे प्रधान मंत्री जी के प्रभाव का कम से कम इतना आशर तो हुआ कि भारत को तोड़ने वाले भारत को बाटने वाले आज भारत को जोड़ने की बाद करने हैं लेकिन वो अपने आदत से बाज नहीं आएंगे इस देश के प्रती उनका जो नजरिया है उनके जो बयान है वो परिलक्षित कर रहे हैं सबसे बड़ा सवाल इसमें ये खड़ा होता है कि सोलह दिन बीतने के बाद भी अपरादी पकले नहीं गया है खास करके बुड्डू मुस्लिम और असद के बहराईच से नानपारा से होते हुए नेबाल भागने की सूचना बताई जा रही है बहराईच में रुखने की सू आगे भी कर रहे हैं हम जल्दबाजी में कोई काम नहीं करना चाहते हैं जो गुनागार हैं उनको सजा मिले ये हमारी प्राच्विक्ता है और आप सब के माध्यम से आप सभी के सम्मानित दर्शकों को मैं ये कहना चाहता हूं कि अपराधी पताल में भी रहेंगे तो वो ब